नमस्कार, इंडिया वॉइस देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं बबीता। खबरों की शुरुआत बड़ी खबर के साथ जो गुरुग्राम से आ रही है, जहां पर मुलायम सिंह यादव की सेहत में सुधार नहीं देखा जा रहा है। तो मुलायम सिंह यादव की सेहत अभी भी बिगड़ी हुई है, तो लगातार पांचवें दिन भी वेंटिलेटर पर है नेताजी। तो आईसीयू में मुलायम सिंह यादव का इलाज जारी है, विशेषज्ञ डॉक्टरों की एक टीम कर रही है इलाज। तो अखिलेश यादव, शिवपाल सिंह यादव गुरुग्राम में ही मौजूद है, तो परिवार के अन्य सदस्य भी गुरुग्राम में ही मौजूद है। तो मुलायम सिंह यादव की सेहत में अभी भी सुधार होता हुआ नहीं दिखाई दिया है। तो गुरुग्राम से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, मुलायम सिंह यादव की सेहत में सुधार नहीं होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो लगातार पांचवें दिन भी वेंटिलेटर पर ही है नेताजी। तो आईसीयू में मुलायम सिंह यादव का इलाज अभी भी जारी है, विशेषज्ञ डॉक्टरों की एक टीम इलाज कर रही है। तो अखिलेश यादव, शिवपाल सिंह यादव गुरुग्राम के मेदांता में मौजूद है, वहीं परिवार के अन्य सदस्य भी गुरुग्राम में ही मौजूद है। तो लगातार नेताजी की सेहत को लेकर हवन भी चल रहे हैं, दुआएं मांगी जा रही है सेहत की कि वो जल्द ही स्वस्थ होकर घर वापसी करे, लेकिन अभी भी सेहत में कोई भी सुधार नहीं दिख रहा है। तो इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता नितिन हमारे साथ जुड़ गए हैं। नितिन, आज पांचवा दिन है और सेहत में कोई भी सुधार नहीं दिख रहा है।
ये देखिए, बिल्कुल मुलायम सिंह यादव जी को आज जो है पांचवें दिन हो गया, उनको वेंटिलेटर पे ही हैं, वो आईसीयू में जो है एडमिट कर रहा है, करे हुए हैं। तो लेकिन अभी जो सेहत है वो भी कहीं उनकी जो सुधार पे नहीं दिख रहा, तो उसी को देखते हुए खुद यहाँ पर अखिलेश यादव जो है डॉक्टरों के संपर्क में बने हुए हैं। डॉक्टरों ने आपदा एक बैठक बुलाई थी, तो उसमें डॉक्टरों का कहना है कि जल्दी से जल्दी नेताजी को ठीक कराने के लिए किस तरीके की जो मेडिसिन है और कैसे किस प्रकार से उनको ठीक करा जाए, तो उसको लेकर भी जो बैठक है यहाँ पर कराई गई थी। अखिलेश यादव भी खुद वहाँ पर मौजूद है, रामगोपाल यादव भी खुद मौजूद है, शिवपाल यादव खुद मौजूद है, यानी कि समाजवादी पार्टी के जितने भी कुनबे के लोग हैं वो सब वहाँ पर मौजूद है। बड़े बड़े लोग वहाँ पर पहुंचे हैं नेताजी को देखने के लिए। रात में जो है लालू यादव और तेजस्वी यादव वहाँ पहुंचे थे नेताजी के स्वास्थ्य को लेकर, जो पता चला था उनको सेहत जो है ज्यादा ही डाउन चल रही है, तो उसको देखते हुए खुद लालू लालू प्रसाद यादव वहाँ पहुंचे हुए।
जी, तो क्या डॉक्टरों की कितनी टीम उनकी निगरानी में लगाई गई है और डॉक्टरों की तरफ से अभी तक क्या कुछ कहा जा रहा है, इसको लेकर कोई जानकारी आपके पास?
ये देखिए, बिल्कुल अखिलेश यादव से जो है लगातार वो संपर्क में हैं। डॉक्टर डॉक्टर अखिलेश यादव से भी बातचीत हो रही है, वहाँ पर जो है मीडिया से भी बातचीत कर रहे हैं अखिलेश यादव, वहाँ पर कार्यकर्ता भी मौजूद है। उनसे यही कहना है कि नेताजी के जो स्वास्थ्य है वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएंगे, वो कोई दिक्कत नहीं है। उसको देखते हुए डॉक्टरों से संपर्क जो है चौबीस घंटे अखिलेश यादव का बना हुआ है। वहाँ पर डॉक्टरों से बातचीत करिए तो डॉक्टरों का कहना है कि नेताजी को जल्दी से जल्दी ठीक कर दिया जाएगा। यहाँ पर लेकिन जिस तरीके
बिल्कुल नितिन, क्योंकि अस्पतालों में तांता भी लगा हुआ है, सभी लोगों का नेताजी से मिलने पहुंच रहे हैं, खुद एसपी बघेल भी अपने गुरु से मिलने के लिए पहुंचे थे। तो वही जो बात है, क्योंकि दुआओं का दौर अभी भी जारी है, लगातार हवन भी चल रहे हैं, दुआएं भी चल रही हैं। नितिन।
ये देखिए, बिल्कुल जिस तरीके से जो है दुआएं जो चल रही हैं उसको लेकर हवन भी यहाँ पर कराया जा रहे हैं। समाजवादी पार्टी के कार्य कार्यकर्ता जो अलग अलग अपने जिलों में जो है हवन कीर्तन करा रहे हैं, क्योंकि नेताजी जो है काफी पुराने समाजवादी पार्टी के एक दिग्गज नेता है, तो उनको देखने के लिए लोग वहां पर पहुंच रहे हैं। खुद एसपी बघेल जो है सांसद है बीजेपी से, वो खुद पहुंचे थे, उनके साथ में लालू प्रसाद यादव भी पहुंचे हुए थे, मतलब जयंत चौधरी भी पहुंचे हुए थे। कल जो है अशोक जो चौटाला है वहाँ के जो है वहां पर पहुंचे हुए थे हरियाणा के। फिर खुद जो है मनोहर लाल खट्टर मुख्यमंत्री हैं हरियाणा के, वो खुद उनसे नेताजी से मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे। लेकिन इस तरीके से नेताजी की जो सेहत है वो काफी सुधार पे नहीं है, तो उसी को देखते हुए जो है भगवान से सभी यही प्रार्थना करें।
बिल्कुल, क्योंकि नितिन, क्योंकि डॉक्टरों की तरफ से कहा जा रहा है एक से दो दिन काफी क्रिटिकल है नेताजी के लिए।
ये देखिए, बिल्कुल जिस तरीके से डॉक्टर के द्वारा कहा जाए कि नेताजी के लिए जो है एक से दो, दो दिन जो है बिल्कुल क्रिटिकल है, तो उसको देखते हुए लोगों की जो लोग जो है वहां पर पहुंच रहे हैं देखने के लिए, उसको जो है डॉक्टरों को, लोगों को जो है यही लग रहा है कि नेताजी जो है जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए। जिस तरीके से डॉक्टर भी जो क्रिटिकल बता रहे हैं, तो उसको जो है डॉक्टरों ने एक आपदा बैठक वहां पर बुलाई थी, तो डॉक्टर की जो टीम है वहां पर चार से पांच जो टीम वहां लगाई गई है नेताजी को देखभाल के लिए कि अलग अलग जो है डॉक्टर की जरूरत पड़ रही है उन डॉक्टरों को बाहर से भी बुलाया जा रहा है नेताजी की सेहत के लिए। कल देर रात भी जो है सेहत में जो काफी सुधार नहीं आ रहा, तो उसी को देखते हुए यहाँ पर समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता तमाम वहां पर पहुंच रहे हैं। आज भी समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता वहां पहुंचे थे। खुद सरधना विधानसभा से जो विधायक।
जी, काफी काफी क्रिटिकल, क्योंकि नितिन काफी सिचुएशन क्रिटिकल बनी हुई है। वहीं दुआओं का दौर भी जारी है, हवन कुंड हो रहे हैं, हवन किए जा रहे हैं हवन कुंड में। तो वहीं इंडिया वॉइस भी यही दुआ करता है कि नेताजी जल्द ही स्वस्थ होकर अपने घर को वापसी करें। फिलहाल के लिए बहुत बहुत शुक्रिया नितिन आपका इन तमाम जानकारी के लिए। तो खबर बदायूं से है, जहां पर बदायूं के बिसोली में सपा कार्यकर्ताओं ने सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव के जल्द स्वस्थ होने की कामना को लेकर हवन यज्ञ किया है। आपको बता दें कि सपा संरक्षक मुलायम सिंह गुरुग्राम के मेदांता में आईसीयू में भर्ती है और काफी समय से डॉक्टर ये कह रहे हैं कि एक से दो दिन उनका काफी क्रिटिकल होने वाला है, तो वहीं उन्हें आईसीयू में भर्ती कराया गया है। डॉक्टरों की टीम लगातार लगी हुई है उनके इलाज में, तो निगरानी उनकी रखी जा रही है। तो बदायूं से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, मुलायम सिंह के लिए जल्द स्वस्थ होने की कामना की जा रही है। तो सपा कार्यकर्ताओं ने हवन यज्ञ किया है, दुआओं का दौर भी जारी है। सभी लोग बस एक ही प्रार्थना कर रहे हैं कि नेताजी इस बार जब मेदांता पहुंचे हैं तो जल्द ही ठीक होके आ जाए, स्वस्थ हो जाए और अपने घर को वापसी करे। इससे पहले भी आपको बता दें कि जून में भी एक से दो बार उन वो मेदांता गए थे, लेकिन दूसरे दिन ही उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया था। लेकिन इस बार डॉक्टरों का कहना है कि स्वास्थ्य जो ये दिन है काफी ज्यादा क्रिटिकल है और स्वास्थ्य जल्दी से ठीक नहीं हो रहा है। तो वहीं UP के हापुड़ की थाना देहात पुलिस को उस समय बड़ी सफलता हाथ लगी है जब मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने थाना क्षेत्र के गांव पीर नगम सुदना में छापेमारी की। तो गांव में चल रही अवैध तमंचों की फैक्ट्री का पुलिस ने पर्दाफाश करते हुए मौके से 11 बने और अध बने तमंचे बरामद किए हैं। तो वहीं पुलिस ने मौके से एक तमंचे बनाने वाले व्यक्ति को भी गिरफ्तार कर लिया है। तो वहीं पुलिस इसके अन्य साथियों की तलाश में भी जुट गई है और पता करने का प्रयास किया जा रहा है कि आखिर ये कहां-कहां तमंचों की सप्लाई किया करते थे।
तो हापुड़ से आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, अवैध तमंचा फैक्ट्री का पर्दाफाश किया है, पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। तो पुलिस ने मौके से 11 तमंचे बरामद किए हैं, साथ ही तमंचे बनाने वाले एक युवक को गिरफ्तार भी किया गया है। तो वहीं उन्नाव से बड़ी खबर, आदि पुरुष फिल्म पर सांसद साक्षी महाराज का बड़ा बयान सामने आया है। उन्नाव से आपको इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हैं, आदि पुरुष फिल्म पर सांसद साक्षी महाराज का बड़ा बयान सामने आया है। तो आदि पुरुष फिल्म के किरदारों को लेकर उन्होंने ये बयान दिया है, फिल्म में भारतीय संस्कृति का मजाक उड़ाया जा रहा है। साक्षी महाराज का कहना है, उन्होंने ये बयान दिया है कि फिल्म में भारतीय संस्कृति का मजाक उड़ाया गया है, रावण को खिलजी के रूप में दिखाने की कोशिश की गई है, ये बहुत ही निंदनीय है। सांसद साक्षी महाराज का कहना है कि जिस तरह से भारतीय संस्कृति का मजाक उड़ाया जा रहा है, रावण को खिलजी के रूप में दिखाया जा रहा है, ये काफी ज्यादा निंदनीय है।
आप बता रहे हैं आदि पुरुष फिल्म में मजाक उड़ाया गया भारतीय संस्कृति का और रावण का किरदार बनाने, किरदार निभाने वाले को भी खिलजी के रूप में दूसरे रूप में दिखाने का प्रयास किया गया है। ये बहुत ही निंदनीय है और मैं इसकी निंदा करता हूँ और मेरा प्रयास है कि पूरा का पूरा समाज भी इसकी निंदा करेगा और इनकी फिल्मों का आगे से बहिष्कार करेगा।
तो आदि पुरुष फिल्म के टीजर के बाद जो है अब विरोध होना शुरू हो गया है, इसके पोस्टर को लेकर भी विवाद जारी है। तो सांसद साक्षी महाराज का भी इसी बीच बड़ा बयान सामने आया है। तो आदि पुरुष फिल्म के किरदारों को लेकर उन्होंने बड़ा बयान दे दिया है कि फिल्म में भारतीय संस्कृति का मजाक उड़ाया जा रहा है। तो साक्षी महाराज ने कहा है कि भारतीय संस्कृति का मजाक उड़ाया गया है, रावण को खिलजी के रूप में दिखाने की कोशिश की गई है। वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका। बढ़ते अगली खबर की ओर जो संभल से आ रही है, जहाँ पर UP के संभल में पशुओं के लिए घास लेने जंगल गई महिला पर गाँव के ही छह लोगों ने तेजाब से अटैक कर दिया है, जिसमें महिला गंभीर रूप से घायल हो गई है और उसे प्राथमिक इलाज के बाद हायर रेफ, सेंटर रेफर कर दिया गया है। तो वहीं आरोपियों के खिलाफ पुलिस ने तीन नामजद तो तीन अज्ञात के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। पूरे मामले की अब पुलिस जांच पड़ताल में लग गई है। तो संभल से दिल दहला देने वाली घटना सामने आई। तो महिला पर एसिड अटैक किया गया है। जब वो जंगल में घास लेने जा रही थी तो महिला पर एसिड अटैक किया गया है।
तो UP के अमरोहा शहर के मोहल्ला छेबड़ा में ट्रांसफार्मर के पास कचरा भर रही जेसीबी के टकराने से भीषण आग लग गई, जिससे आसपास में हड़कंप मच गया है। तो मौके पर पहुँची दमकल विभाग की टीम ने आग पर काबू पाया है। तो वहीं आग का लाइव वीडियो भी कैमरे में कैद हो गया है। तो अमरोहा से आपको ये खबर बता रहे हैं, तस्वीरें अमरोहा से बता रहे हैं, जहाँ पर जेसीबी के टकराने से ट्रांसफार्मर में आग लग गई। तो ट्रांसफार्मर के पास कचरा भर रही जेसीबी अचानक से ट्रा, ट्रांसफार्मर से जा टकराई, जिसके बाद ये भीषण आग लग गई। तो आग से आसपास के इलाके में अब हड़कंप मच गया है। तो वहीं आग का ये लाइव वीडियो कैमरे में कैद हुआ है। वहीं बिजनौर में मामूली कहा सुनी में चली गोलियाँ, तो कहा सुनी में ग्रामीणों को गोली लगी है। तो बिजनौर से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, बिजनौर में मामूली कहा सुनी में गोलियाँ चला दी गई। तो वहीं ग्रामीणों को गोलियाँ लगी है। ग्रामीणों की गंभीर हालत देख डॉक्टरों ने हायर सेंटर उन्हें रेफर कर दिया है। तो बिजनौर से आपको ये बड़ी खबर बता रहे हैं, जहाँ पर बिजनौर में मामूली कहा सुनी में गोलियाँ चला दी गई। तो कहा सुनी में ग्रामीणों को गोली लगी है। तो ग्रामीणों की हालत काफी ज्यादा गंभीर बताई जा रही है, जिसके बाद डॉक्टरों ने उन्हें हायर सेंटर रेफर कर दिया है। तो पुलिस मामले की अब तफ्तीश में जुट गई है। तो थाना नदीबाबाद के जट्टी इलाके का यह पूरा मामला बताया जा रहा है। तो वही बुलंदशहर के खुर्जा देहात के खालंसिया चुहरपुर गाँव के बाहर तालाब के किनारे से गाँव में आए विशाल अजगर के पहुँचने में गाँव में हड़कंप मच गया। तो वहीं सूचना पर पहुँची वन विभाग की टीम ने अजगर को काबू कर कब्जे में ले लिया है। तो बुलंदशहर से आपको ये तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहाँ पर रिहायशी इलाके में अजगर मिलने से हड़कंप मच गया। वहीं वन विभाग की टीम को सूचना दी गई तो मौके पर पहुँची वन विभाग की टीम ने अजगर को पकड़ लिया है। तो गाँव के बाहर के तालाब से यह अजगर आया हुआ था। खबर मथुरा से है, जहाँ पर मथुरा के थाना जमुना पार क्षेत्र के लक्ष्मी नगर इलाके में लोगों ने एक साधु को समय पकड़ लिया जब वो 10 साल के बच्चे के साथ घूम रहा था। तो लोगों ने साधु को बच्चा चोरी के शक में पकड़ा और पुलिस को इसकी सूचना दे दी। तो सूचना मिलने पर मौके पर पहुँची पुलिस ने साधु को थाने ले आई और जहाँ पर साधु के साथ बच्चा उसका भतीजा निकला। तो मथुरा से आपको ये खबर बता रहे हैं, जहाँ पर बच्चा चोरी के शक में लोगों ने एक साधु को पकड़ लिया। तो पुलिस की जाँच में साधु निर्दोष निकला है, क्योंकि जो बच्चा उसके साथ था वो उसका अपना भतीजा था।
तो मथुरा के थाना जमुना पार क्षेत्र के लक्ष्मी नगर इलाके में लोगों ने एक साधु को समय पकड़ लिया जब वो 10 साल के बच्चे के साथ घूम रहा था। तो लोगों को ये शक था कि साधु बच्चा चोरी करके ले जा रहा है, तब उन्होंने पुलिस को सूचना दी। वहीं मौके पर पहुँची पुलिस ने जब साधु को पकड़ा और थाने लेकर आई तो साधु ने बताया कि वो बच्चा कोई और नहीं, उसका अपना भतीजा है। तो मथुरा से आपको ये खबर बता रहे हैं जहाँ पर बच्चा चोरी के शक में लोगों ने एक साधु को पकड़ लिया, जिसके बाद जब मौके पर पुलिस पहुँची और जब उसे थाने लेके आई तो पुलिस की जांच में वो साधु निर्दोष निकला, क्योंकि बच्चा साधु का ही भतीजा था। तो मथुरा से आपको ये खबर बता रहे हैं जहाँ पर बच्चा चोरी के शक में लोगों ने एक साधु को पकड़ लिया। तो एक बच्चा उस समय साधु के साथ घूम रहा था, 10 साल का ये बच्चा बताया जा रहा है। तो वहीं लोगों ने जब साधु को पकड़ा तो पुलिस को भी इत्तला कर दिया था। वहीं जब मौके पर पुलिस पहुँची और जब साधु को अपने साथ थाने लेकर आई तो पूछताछ में पता चला कि वो जो बच्चा है वो साधु का अपना भतीजा है। तो मथुरा से आपको खबर बता रहे हैं जहाँ पर बच्चा चोरी के शक में लोगों ने साधु को पकड़ा है। तो पुलिस की जांच में साधु निर्दोष निकला, क्योंकि जो बच्चा था, जो 10 साल का बच्चा था उसके साथ वो साधु का अपना भतीजा था। वहीं गाजियाबाद के संयुक्त जिला अस्पताल की जो गाइनो ओटी से सांप निकल आया तो इमरजेंसी में सांप देखकर मरीज भागने लगे। तो इसी दौरान वार्ड में तैनात वार्ड बॉय सलमान और स्वीपर संदीप ने सांप को पकड़ा और अस्पताल से बाहर छोड़कर आ गए। तो वहीं अस्पताल में सांप निकलने का वीडियो अब तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। तो गाजियाबाद की खबर है जहाँ पर अस्पताल में सांप अचानक से निकल गया तो सांप देखकर मरीजों में भगदड़ मच गई। तो वहीं अस्पताल में सांप निकलने का ये वीडियो भी अब सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। तो गाजियाबाद से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहाँ पर अस्पताल से अचानक से सांप निकला और सांप देखकर मरीजों में भगदड़ मच गई। तो अस्पताल में सांप निकलने का ये वीडियो भी अब सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। तो वहीं इमरजेंसी में सांप देखकर मरीज भागने लगे। तो इसी दौरान वार्ड में तैनात वार्ड बॉय सलमान और स्वीपर संदीप ने सांप को पकड़ा और अस्पताल से बाहर छोड़ाए। बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए इंडिया वॉइस। नमस्कार।